अगर ये पता करना है ना कि सामने वाले बंदे का सिनेमा में टेस्ट कैसा है तो सिर्फ एक सवाल पूछ लीजिए उससे, दोस्त तुमने स्कैम 1992 देखा है? अगर जवाब हाँ मिला तो गुड न्यूज, अगर ना बोलता है तो उससे दूरी कब और कैसे बनानी है फैसला आपका। अब वही सेम मास्टरमाइंड हंसल मेहता जिन्होंने स्कैम को क्रिएट किया था, वापस लेकर आए हैं एक दूसरा जीनियस दिमाग हिलाने वाला शो scoop. ये है नेटफ्लिक्स पर रिलीज होने वाली एक पावरफुल अंडररेटेड web series जिसको ना देखना सच्चे सिनेमा लवर के लिए किसी पाप से कम नहीं होगा। हम सब लोग इधर asur 2 में इतना ज्यादा बिजी हो गए कि दूसरी तरफ scoop जैसे मास्टरपीस पे किसी का ध्यान ही नहीं गया। अब भाई मैंने तो गलती सुधार ली है पूरे छह एपिसोड देखकर, अब बारी आपकी है भैया। 2003 में खतरनाक अटैक होता है बड़े फेमस होटल चलाने वाले बंदे पे, दुबई के अंदर गोलियों से भून दिया जाता है उसको, जो बाद में पता चलता है डॉन दाऊद इब्राहिम का बिजनेस संभालता था। पैसा कैसे कमाना है, बाद में कहाँ लगाना है, सब इसकी जिम्मेदारी थी। अब ये अटैक क्यों हुआ वो समझने के लिए तीन साल पीछे चलिए 2000 में बैंकॉक के अंदर, जब एक दूसरे डॉन छोटा राजन के राइट हैंड मैन को बत्तीस गोलियां मारी जाती हैं, लेकिन इस अटैक में छोटा राजन बच के निकल जाता है। यह है मुंबई गैंग वॉर का सबसे काला पन्ना, छोटा राजन वर्सेस दाऊद इब्राहिम, दो खतरनाक अंडरवर्ल्ड डॉन जो एक दूसरे के खून के प्यासे हो गए थे। और इन दोनों पे नजर रखने का काम किया एक मामूली सी न्यूज रिपोर्टर ने, जिसके पेन के सामने अंडरवर्ल्ड की बड़ी बड़ी बंदूकें भी फेल हो गईं। लेकिन कमाल की बात जानते हो क्या, ये न्यूज रिपोर्टर एक दिन अचानक खुद देश की सबसे बड़ी न्यूज बन जाती है। फ्रंट पेज पे बड़ा सा फोटो आता है इसका। इल्जाम सुन के यकीन नहीं होगा, अंडरवर्ल्ड डॉन छोटा राजन की गर्लफ्रेंड बोला गया मैडम को, और इनके इशारे पे डॉन साहब ने शहर के सबसे ईमानदार रिपोर्टर का कत्ल कर दिया ताकि मैडम का कंपटीशन खत्म हो जाए। अपनी न्यूज के दम पर पुलिस तक की हवा टाइट करने वाली ये न्यूज रिपोर्टर खुद कैसे जेल के पीछे पहुंच गई, बस ये मजेदार कहानी scoop में छुपी है। अंडरवर्ल्ड ये शब्द सुन के जितना मुझे और आपको एक थ्रिल सा आता है ना, एक्चुअली किस तरह काम करता था उस कॉन्सेप्ट को रिवील किया है इस शो ने। न्यूज़पेपर में बड़ी बड़ी हेडलाइंस हम लोग रोज पढ़ते हैं, लेकिन वो किसी के दिमाग से निकलकर पेपर तक कैसे पहुंचती है, ये scoop का असली सीक्रेट है। जैसे स्कैम देखा था तो शेयर मार्केट के बारे में बहुत कुछ नया दिमाग में घुसा था ना, एक डिफरेंट एक्सपीरियंस था उस शो को देखने का। ठीक वैसे ही scoop में आपको मीडिया इंडस्ट्री का एक नया चेहरा दिखाई देगा, कुछ डिफरेंट, थोड़ा हटके सब्जेक्ट जिसपे किसी का ध्यान नहीं गया। अच्छी बात यह है कि शो को सस्पेंस थ्रिलर वाले जॉनरा में क्रिएट किया गया है, ना कि किसी बोरिंग पढ़ाकू डॉक्यूमेंट्री की तरह। छह एपिसोड थोड़े लंबे जरूर हैं, ऑलमोस्ट एक एक घंटे के, लेकिन स्क्रीन पे इतनी सारी चीजें होती रहती हैं कि एपिसोड वन सिक्स कैसे बन गया पता ही नहीं चलेगा। कहानी अनप्रिडिक्टेबल इसलिए हो जाती है क्योंकि web series जिस इंसान पे बनी है हमने उसके बारे में ज्यादा कुछ कभी पढ़ा नहीं। इस चीज में डायरेक्टर हंसल मेहता की तारीफ करनी चाहिए। स्कैम हो या फिर scoop, ऐसे लोगों पे शोज बनाए जो इंटरेस्टिंग थे लेकिन लोगों की नजरों से दूर। अब देखो जो प्रतीक गांधी ने किया स्कैम में हर्षद मेहता बनके, उसको रिपीट करना नामुमकिन है गुरु, उससे कंपैरिजन हो ही नहीं सकता। लेकिन Karishma Tanna ने अपने करियर का बेस्ट परफॉर्मेंस दिया है। उनका चेहरा किसी डिक्शनरी की तरह है जिसमें ढेर सारे एक्सप्रेशंस मिलेंगे। इमोशंस इतना ज्यादा रियल और नेचुरल, जैसे मानो हम कोई web series नहीं असली जिंदगी वाली रिपोर्टर मैडम का सीसीटीवी देख रहे हैं। हाँ, मैं बताना भूल गई शायद, scoop एक रियल लाइफ स्टोरी है जो एक बुक पर बेस्ड है, जिसको खुद रियल लाइफ वाली रिपोर्टर मैडम ने लिखा था।
मोहम्मद जीशान आयुब, ये बंदा क्रिमिनली अंडररेटेड है, जिसको सबूत चाहिए कोई भी एपिसोड देख लेना इस सीरीज का पावरफुल, इंपैक्टफुल, असरदार कैरेक्टर। तो यार scoop को मिलेंगे पांच में से चार स्टार्स। पहला, मीडिया इंडस्ट्री का अंडरवर्ल्ड से कॉकटेल बना के टीवी सीरीज में बदलना, कमाल कॉन्सेप्ट। दूसरा, अनप्रिडिक्टेबल कहानी, आगे क्या होगा, कैसे होगा, कौन करेगा, नो आइडिया। तीसरा, पावरफुल स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंसेस, लीड में करिश्मा प्लस जीशान और सपोर्टिंग में ढेर सारे टैलेंटेड एक्टर्स। चौथा, खतरनाक डिटेलिंग, पहली बार जो मीडिया के बारे में सुनेगा वो भी छोटी छोटी चीजें समझ लेगा, scoop शब्द का मतलब समझ जाओगे। नेगेटिव्स में बस एक शिकायत, जरूरी नहीं था कि छह एपिसोड्स बनाए जाएं, बीच में कई जगह पे शो अटक सा जाता है, एक जगह पे एक दो एपिसोड कम होते या फिर थोड़े छोटे होते तो एकदम क्रिस्प बन जाता, फुल टाइम वसूल होता। जरूरी नहीं है कि आज ही देखो, लेकिन बॉस अच्छा सिनेमा देखते हो तो scoop को गलती से मिस मत करो, हंड्रेड परसेंट रिकमेंडेड। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। ठीक है, बाय बाय।